Welcome back friends, this is current affairs funda. दोस्तों, कोडिंग एंड डिकोडिंग के नए पैटर्न के ऊपर क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आते हैं, तो उसका ये सेट नंबर तीन होगा और मैं आपको इसमें बताऊंगा कि क्वेश्चंस का पैटर्न किस तरह से डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है और आपको क्या अप्रोच वहां पर फॉलो करनी है, क्योंकि जितने हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उतनी नई अप्रोच डेवलप होगी हमारे पास में, इसलिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी भी है। जो लोग पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों जरूर कर लें और इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके अपने डाउट पूछें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। सबसे पहले जो यहाँ पर स्क्रीन पर वर्ड्स लिखे हैं आपको इनको देखना है कि क्या मतलब है इनका। इसमें लिखा है किसी एक सर्टेन कोड में ये लिखा हुआ है कि गोट, सरप्राइज, फैन, पीकॉक, इसको लिखा जाता है H nine H N nine at the rate T one six. अब हमें ये नहीं पता कि कौन सा वर्ड किसके लिए, तो मैं आपको थोड़ा सा टाइम दे रहा हूँ, आप अपने आप में सोचें। अब मैं आपको बताता हूँ कि क्या यहाँ पर अप्रोच फॉलो हो रही है। देखिए, पहली लाइन में सबसे पहले क्वेश्चन को जब हम पूरा पढ़ेंगे तो हमें ये पता चल जाएगा कि क्वेश्चन में कौन-कौन से एलिमेंट यूज हो रहे हैं। यहाँ पर गोट यूज हो रहा है, सरप्राइज, फैन, पीकॉक, ओके। तो मतलब कि चार यहाँ पर लेटर्स हैं और इनकी स्ट्रेंथ अलग-अलग है। जैसे कि गोट ये चार लेटर्स का है और ये है दोस्तों बेसिकली तीन और तीन छः, ये आठ लेटर्स का है, ये तीन लेटर्स का और ये सेवन लेटर्स का। फाइन। अब यहाँ पर देखते हैं तो एस आई टी ये तीन लेटर्स का है और फिर ग्रुप्स है, पेंसिल है, फ्लेम है। इसके बाद में पेन, स्टार्च, ग्लटन, फूज, पीस, ग्लो, ग्लोट, सिप और फ्रूट्स। अब आपने एक चीज यहां पर ध्यान दी होगी कि बेसिकली यहां पर चार अल्फाबेट, चार तरीके के अल्फाबेट्स हैं। कुछ अल्फाबेट हैं वो आपके दोस्तों बेसिकली जी से स्टार्ट हो रहे हैं, कुछ पी से स्टार्ट होते हैं, कुछ एस से स्टार्ट होते हैं, ओके, और कुछ आपके एफ से स्टार्ट होते हैं। तो ये चार तरीके के अल्फाबेट्स हैं। तो देखो पहले लाइन में जी भी यूज हुआ है, एस यूज हुआ है, एफ यूज हुआ है और पी यूज हुआ है, ओके। अब हमें देखना है कि कौन सा कोड किसके लिए करस्पॉन्डेंस कोड जो है वो कहां पर है। कोड की ओर अगर मैं नजर मारूं तो किसी भी एक को पिक कर लो। जैसे मैंने क्या किया कि यहां पर एस्ट्रिक ई सिक्सटी फोर इसको पिक कर लिया। तो आप ये मत सोचना कि ये चार लेटर्स के चार चीजों से मिलकर यहां पर बन रहा है। यहां पर केवल तीन चीजें यूज हो रही हैं। सबसे पहला सिंबल आपका है, दूसरा एक बीच में लेटर यूज हो रहा है और लास्ट में क्या यूज हो रही है, डिजिट, ओके। अब आप कहोगे कि ये तो एस्ट्रिक ई सिक्स फोर अलग अलग है, ऐसा नहीं है। यहां पर देखो हैश एक सिंबल हो गया, ये लेटर हो गया और ये डिजिट हो गया। इसका मतलब तीन चीजें ही यहां पर यूज हो रही हैं, तो 64 एक साथ कंबाइन लिखा जाएगा, ओके। अब हम देखते हैं कि ये किसके लिए यूज हो रहा है। फाइन। सबसे पहले दोस्तों अगर मैं सबके यूनिट प्लेस पर जाऊं तो यहां पर ये नाइन है, और यहाँ पर ये 16 है, फिर कितना है 49 है, और फिर कितना है 64 है। फिर यहाँ पर देखते हो 25 है, तो यहाँ पर मैं देख लेता हूँ। फिर यहाँ पर ये 36 है, और यहाँ पर भी 36 है, यहाँ पर 36, यहाँ पर 9 लिख चुके हैं, 49 को भी लिख चुके हैं, 16 को भी हम यहाँ पर लिख चुके हैं, 16, 36, 16, 25। अब यहाँ से आपको एक चीज समझ आई कि 9 क्या है, वो 3 का स्क्वायर होता है, 16 क्या है, वो 4 का स्क्वायर होता है, 49 क्या है, 7 का स्क्वायर होता है, और 64 क्या है, 8 का स्क्वायर होता है। ये दोस्तों आपका 5 का स्क्वायर होता है और ये आपका 6 का स्क्वायर होता है, ठीक है। अब इससे आपको क्या चीज एक पता चल जाती है कि यहाँ पर जो तीन चीजें यूज हो रही हैं, सबसे पहले आपका सिंबल, उसके बाद क्या है लेटर, और फिर क्या है यहाँ पर डिजिट, ठीक है। तो आपका बेसिकली सिंबल कैसे आ रहा है ये अभी हमें नहीं पता चल पाया, इसको हम पता करने की कोशिश करेंगे। लेटर आपका कैसे आ रहा है, अब देखो यहाँ पर क्या है, सेकेंड जो मिडिल में क्या है लेटर आपका आ रहा है, तो यहाँ पर है एन, यहाँ पर है टी, यहाँ पर है के, यहाँ पर है ई। तो अगर पहले लाइन में मैं देखूं तो ये आपका टी से फिनिश हो रहा है, ये आपका ई से फिनिश हो रहा है, ये एन से हो रहा है और ये के से हो रहा है। अब देखो जो के से हो रहा है तो मिडिल लेटर कहीं पर के आया है, बिल्कुल आया है, तो ये वाला इसके साथ एसोसिएट हो सकता है। अब यहाँ पर एन मिडिल में आ रहा है तो देखो यहाँ पर भी एन मिडिल में है, तो ये इसके लिए हो सकता है। तो जो लेटर फिनिश हो रहा है मतलब कि यूनिट प्लेस पर जो लेटर है वो आपका मिडिल वाली पोजीशन बनेगी coding decoding जब आप करोगे, ये आपका डिकोडिंग के फॉर्मेट में है, फाइन। तो यहाँ पर जो ये कोड लिखा हुआ है इसको अगर मैं रिप्रेजेंट करूंगा तो यहाँ पर तीन चीजें हैं, आपका सिंबल और फिर आपका लेटर और फिर आपका डिजिट। तो लेटर क्या है, जो लास्ट यूनिट प्लेस पर जो भी लेटर है वो आपका मिडिल में आ रहा है, ठीक है। अब डिजिट की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो आप यहां पर ध्यान रखना कि देखिए अगर आपका ये के से फिनिश हो रहा है तो श्योर के केवल इसी में है, तो हमने ये देख लिया कि ये इस वाले कोड के लिए आपका ये के वाला पीकॉक हो जाएगा, ओके। अब ये कितने लेटर का वर्ड है, तीन और तीन छह और सात लेटर का वर्ड है। सात का स्क्वायर कितना होता है, 49 होता है। अब देखो यहाँ पर 49 भी दिया हुआ है, तो इसका मतलब क्या है कि नंबर ऑफ लेटर्स का स्क्वायर है वो है डिजिट। तो ये क्या है, नंबर ऑफ लेटर का स्क्वायर यूज हो रहा है, ओके। अब ध्यान रखना यहाँ पर सबसे पहले क्या लिखा है, परसेंटेज लिखा है सबसे फर्स्ट वाला। तो मैं क्या करता हूँ इसको परसेंटेज लिख दे रहा हूँ और लेटर क्या यूज हुआ था के, और यहाँ पर क्या था 49। तो इसको इंटरप्रेट करके हम एक बार देखते हैं कि क्या मतलब है इसका। तो देखो यहाँ पर क्या है परसेंटेज, तो जो वर्ड आपका पी से स्टार्ट हो रहा है उसके लिए सिंबल क्या है आप यूज कर रहे हैं परसेंटेज। अब आप यहाँ पर भी देख लें क्या कुछ ये पेंसिल है आपका, तो देखो यहाँ पर भी एक आपका परसेंटेज का सिंबल यूज हुआ है। और देखो ये तीन और तीन छह लेटर का वर्ड है, इसके लिए क्या है सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स हो गया और एल से ये फिनिश हो रहा है, मिडिल में एल आ रहा है और पी का कोड क्या है, परसेंट है। इसका मतलब हमें दोस्तों यहाँ पर ये चीज पता चल गई सारे प्रोसेस करने के बाद में कि पी को हम परसेंट से डिनोट करते हैं। ओके, अब देखो जी ओ ए टी गोट था, अब गोट टी से फिनिश हो रहा है, अब टी कहां पर आ रहा है, टी देखो आपका यहाँ पर ये वाला वर्ड आ रहा है। तो देखो जी के लिए क्या यूज करोगे, जी के लिए आप एट द रेट का यूज करोगे, तो हमें यहाँ पर मिल गया कि हम जी के लिए क्या यूज करने वाले हैं। फाइन, एक चीज ध्यान रखना कि यहाँ पर ये क्या है, फोर है, फोर का स्क्वायर क्या होता है, सिक्सटीन होता है, ठीक है। तो ये देखो कि टी सेकंड लेटर कहाँ पर आ रहा है, ये वाला आपका आ रहा है ना, और फोर का स्क्वायर क्या होता है, सिक्सटीन होता है। तो आप जी के लिए क्या यूज करने वाले हैं दोस्तों, जी के लिए हम एट द रेट का यूज करेंगे। ओके, तो ये आपने देख लिया कि जी के लिए हम यूज करेंगे किसका, एट द रेट का। अब अगर मैं आगे बढ़ता हूं, सरप्राइज जो है इसमें कितने हैं, तीन और तीन छह और दो आठ लेटर है, ठीक है। आठ का स्क्वायर सिक्सटी फोर होता है, तो ये लास्ट वाला जो सिक्सटी फोर है इसमें एस्ट्रिक आ रहा है। तो देखो एस के लिए क्या आप यूज करोगे, एस्ट्रिक। एस जहां पर भी आएगा वहां पर हम दोस्तों बेसिकली यूज करेंगे एस्ट्रिक का। फाइन, अब एक चीज का और यहां पर ध्यान रखना कि एक आपका वर्ड और बचता है, ये hash nine, hash N nine वाला, तो ये आपका एफ ए एन, ये एन से फिनिश हो रहा है, तो मिडिल लेटर एन आपका आ गया यहाँ पर, और तीन का, तीन लेटर का वर्ड है, तीन का स्क्वायर नाइन हो गया। तो यहाँ पर मुझे क्या पता चल गया कि जो एफ से स्टार्ट होगा उसकी फर्स्ट, अ, जो सिंबल कौन सा यूज करेंगे, हैश का। अब दोस्तों आपको सबके सिंबल पता चल गए कि यहाँ पर एट द रेट का यूज होगा, फिर आपका परसेंट का यूज होगा, फिर एस्ट्रिक का, फिर हैश का। ओके, इसी चीज को हम हर एक जगह पर यूज करके अपने क्वेश्चंस को बहुत आसानी से सॉल्व करेंगे कि हम जी के लिए और जी पी एस एफ आप नोट कर सकते हैं, जी के लिए हम एट द रेट और पी के लिए परसेंट का और एस के लिए एस्ट्रिक का और एफ के लिए हम हैश का कोड यूज करने वाले हैं। फाइन, अब हम आते हैं क्वेश्चंस के ऊपर कि क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा किसी भी लेटर का कोड क्या होगा। ओके, जैसे यहां पर जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा है what will be the code for, uh, fruits. Fruits के लिए आप बताओ क्या कोड होगा। तो अब आपको क्वेश्चन की ओर मूव नहीं करना, डायरेक्ट देख लो, ये एस से फिनिश हो रहा है। तो अगर तीन सेगमेंट थे, मैंने आपको बताया थे तीन सेगमेंट, तो पहला क्या था, सिंबल था, दूसरे और मिडिल में लेटर आता था, और थर्ड पे क्या आता था, डिजिट। तो डिजिट में क्या था, जितने वर्ड है उसका स्क्वायर। तो देखो तीन और तीन छह, यहाँ पर छह है ना, तो छह का स्क्वायर कितना हो गया, थर्टी सिक्स, और ये आपका एस से फिनिश हो रहा है तो मिडिल में क्या आ जाएगा, एस आ जाएगा। और जो वर्ड आपका एफ से स्टार्ट हो रहा है, ओके, तो एफ वाले के लिए हम क्या यूज करते हैं, हैश कोड यूज करते हैं, तो हैश यहाँ पर आ जाएगा। तो इसके लिए क्या यूज करेंगे, ये आपका हैश एस थर्टी सिक्स आ जाएगा। अब देख लो फ्रूट्स कहाँ पर आपको दिया हुआ है, आपको फ्रूट्स यहाँ पर दिया है और इसमें कोड देख लो क्या दिया हुआ है, हैश एस थर्टी सिक्स, ये देखो आपको कोड दिया हुआ है। तो ये वाला दोस्तों आपका राइट आंसर भी हो जाएगा। इस तरह से हम आइडेंटिफाई आसानी से एग्जाम्स में एटलीस्ट कर लेंगे। ओके, एक इसमें पैटर्न और आता है, लेकिन उससे पहले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू हम और देख लेते हैं। इसमें लिखा है कोड, अ, जो है स्टार्च है उसके लिए कोड क्या होगा। ओके, ये आप बताइएगा। तो सबसे पहले देखो यहाँ पर कितने, तीन और तीन छह, छह लेटर का वर्ड है।
तो छह का स्क्वायर कितना हो जाएगा? थर्टी सिक्स यहाँ पर आ गया आपका। और एच पर फिनिश हो रहा है तो मिडिल में क्या लेटर आएगा? एच। अब देख लो ये यहाँ पर स्टार्स दिया हुआ है। अब यहाँ पर अगर मैं बीच में देखता हूं तो देखो एस से जो लेटर स्टार्ट होंगे उनकी स्टार्टिंग सिंबल क्या होगा? एस्ट्रिक होगा। तो यहाँ पर आपका एस्ट्रिक आ जाएगा। देखो एस्ट्रिक एच थर्टी सिक्स ये आपको दिया हुआ है, तो इसके लिए ये वाला कोड हो जाएगा। आप, आप सारे कोड आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं, क्योंकि आपको ये पता चल गया है कि जो वर्ड आपके एच से, पी से और एस और एफ, इनसे एच से स्टार्ट होगा तो आप एट द रेट लगाएंगे, पी से स्टार्ट होगा परसेंटेज का यूज करेंगे, एस से स्टार्ट होगा तो एस्ट्रिक लगाएंगे और एफ से स्टार्ट होगा तो आप हैश का यूज करेंगे। आई होप आपको आ गया होगा। लेकिन इसमें एक क्वेश्चन दोस्तों और डिफरेंट पैटर्न का पूछा जाता है। अब ये पूछ लिया जाता है कि आपको कोड दिया है, आपको लेटर बताना है कौन सा इसमें से होगा। तो जैसे ये कोड दिया हुआ है तो मुझे पता है कि तीन चीजें मिलकर कोड आपकी बनाती हैं। लास्ट में आपका 49 आ जाएगा, मिडिल में आपका एन आ जाएगा और स्टार्टिंग में आपका एट द रेट आ जाएगा। तो देखो जो एट द रेट होगा उसके लिए आप कौन सा सिंबल यूज करेंगे? जी यूज करेंगे। सब में जी दिया हुआ है तो यहां से बात नहीं बन पाएगी। ओके, अब 49 का मतलब क्या है कि वो लेटर आपका 7 का होना चाहिए, 7 का। तो एक प्लेस 2 3 4 5 6 7। ओके, अब देखो 3 और 3 6 तो ये भी नहीं होगा, ये 3 और 2 5 तो ये भी नहीं होगा। अब देखो जी एल यू 3 और 3 6 और 1 7, ये 7 लेटर्स का दिया है, तो इसको एक बार चेक कर लेते हैं क्या ये है। ये एन से फिनिश हो रहा है तो मिडिल में एन आ चुका है और जी से स्टार्ट हो रहा है तो एट द रेट आएगा। इसका मतलब दोस्तों यहाँ पर क्या आ जाएगा? G L U double T O N. तो ये हमारा बिल्कुल राइट आंसर होगा। आई होप आपको ये समझ गया होगा, समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हमें इन लेटर्स को फाइंड आउट करना होता है, तभी आप इनके करस्पॉन्डेंस वर्ड बता सकते हैं कि कौन जो कोड दिया है उसके करस्पॉन्डेंस कौन सा वर्ड हमारा यहाँ पर आएगा। ओके दोस्तों, ऐसे क्वेश्चंस आपके अपकमिंग एग्जाम्स में आ सकते हैं, तो आप इनको जितने बार हो सके नए नए पैटर्न्स को बुक्स में देखें, इंटरनेट पर सर्च करें, ऐसे क्वेश्चंस मिलते हैं तो जरूर बनाकर जाएं ताकि वहां पर एक अच्छा आप स्कोर ला सकें। अगर आपके पास में कोई ऐसा क्वेश्चन है जिसका आपको सोल्यूशन नहीं मिल रहा है तो आप हमें ईमेल कर दें हमारी ईमेल आईडी पर current affairs funda at the rate Gmail dot com पर। और दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी playlist हैं जिसमें आप कोडिंग डिकोडिंग और रीजनिंग के अदर क्वेश्चंस देख सकते हैं और यहाँ पर आप फॉलो कर सकते हैं, ट्वीट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करें दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you friends, have a good day.